नमस्कार मैं शुबम गुपता और आप देख रहे हैं वीके न्यूज IPL के 12 सीजन में किंग्स 11 पंजाब और मुंबई इंडियन्स के बीच चल रहे मुकाबले में पंजाब ने मैच 8 विक्टो से जीत लिया है पहले बल्ले बाजी करने उत्रे मुंबई इंडियन्स ने पंजाब को 177 रनों का लक्षे दिया जिसमें पंजाब ने ये स्कोर असानी से 8 बोल रहते जीत लिया पंजाब की तरफ से सबसे जादा रन केल राहुन ने 71 रन बनाए उनके अलावा क्रिस गेल ने 40 और मयंक अगरवाल ने 43 रनों का योगदान दिया मैदान पर अपने डान्स से तो क्रिस गेल दर्शकों को काफी लुभाते ही है लेकिन अपने तावड़ तोड बल्ले बाजी से भी गेंद वाजों को काफी नचाते रहते हैं जी हाँ आज के मैच में भी कुछ ऐसा ही हुआ क्रिस गेल ने एक ऐसा बड़ा कीरती मान स्थापित किया है जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता क्रिस गेल ने मुंबई के खिलाफ इस पारी में चार छक्के जड़कर आईपेल इतके इतियास में 300 छक्के पूरे कर लिये हैं जो की एक बड़ा कीरती मान है क्रिस गेल इकलोते ऐसी खिलाडी है जो इस मुकाम को छू सके है गेल नहीं है उपलगदी 115 वे आईपेल मैच में हासिल की और अब उनके T20 क्रिकेट में 915 छक्के हो गए है आईपेल में सरवादिक छक्कों के मामले में A.B.Devillers 192 चक्कों के साथ दूसरे स्थान पर है तीसरे स्थान पर चेनी सूपर किंग्स के कप्तान म葉ंडरी सिंग दोली 187 छक्के लगा चुके है उनके बाद चेनी सूपर किंग्स के सुरेश रहना 186 छकों के साथ 40 स्थान पर है वहीं 5 वे नमबर पर 184 चकों के साथ रोईष शर्मा है विराट कोली छटे स्थान पर हैं उनके खाते में कुल 178 चक्के हैं क्रिस गेल को युनिवर्सल बोस भी क्यों कहा जाता है उन्होंने यह दिखा दिया है क्रिस गेल के इस रिकोर्ड के कोई आसपास भी नहीं है उनके अलावा की सी खिलाडी ने अपने अभी 200 चक्के भी पूरे नहीं किये हैं तो कहा जा सकता है क्रिस गेल इस रिकोर्ड के साथ काभी समय के लिए टॉप पर बने रहेंगे ऐसे ही IPL अपडेट्स की ताजा जानकारी को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े और बैल आइकन को दबाना ना भूले धन्यवाद